आप स्टडी को अपनी इफेक्टिवली और कैसे बढ़ा सकते हैं, आप जिसे बोलते हैं एफिशिएंसी को और कैसे बढ़ा सकते हैं। पांच मिनट आपके लेंगे, क्लास खत्म हो सकती है, जिन्होंने जाना है वो जा सकते हैं, ठीक है, बट पांच मिनट मुझे लगता है कि अगर आप देंगे तो आपके लिए बेटर रहेगा। Eight simple ways to study more effectively. सबसे पहले नो फोन। सर ये तो बात ही बिल्कुल गलत कर दी आपने, क्यों? क्योंकि हमारी तो क्लास जो होती है वो तो वही फोन पे होती है, ठीक है भाई, क्लास ले ली ना, क्लास ले ली ना, उसके बाद इस फोन की क्या जरूरत है? सर मुझे डीपीपी सॉल्व करनी होती है। अरे भैया डीपीपी के लिए घर पे प्रिंटर रखो ना, प्रिंट आउट निकालो, ठीक है, प्रिंट आउट निकालो। उसके बाद नहीं सर मेरे को डीपीपी सॉल्व फोन से ही करनी होती है, चल फोन से कर ले। अब यार रिवीजन के टाइम फोन की जरूरत है क्या? तूने नोट्स बना लिए ना, तो उससे समय कम से कम अपने फोन को उठाओ और स्विच ऑफ मत करो, स्विच ऑफ करके मम्मी के पास रखवाओ, पापा के पास रखवाओ। मैं कह रहा हूं मन ही नहीं करेगा भाई साहब फोन को, फोन को देखने का। फोन जितना आपसे दूर रहेगा आईआईटी उतना आपके पास रहेगी। अब आपकी मर्जी है, ठीक है, आफ्टर द क्लास आवर्स, ठीक है, रिवीजन करते टाइम फोन आपके पास नहीं होना चाहिए। मान लीजिए आप मॉड्यूल सॉल्व कर रहे हैं या कोई बुक सॉल्व कर रहे हैं, डीपीपी सॉल्व कर रहे हैं, अगर फोन से नहीं देख रहे हैं तो ऑब्वियसली कोशिश करिए कि फोन से ना देखें वो। ये डीपीपी हो गया, मॉड्यूल हो गया, कुछ भी हो गया, ठीक है, आप उसका प्रिंट आउट निकालिए और फोन को उस समय दूर रखिए, ठीक है, ठीक है, जब मर्जी पढ़ो बस पढ़ लो, ठीक है। नेक्स्ट प्लान। प्लान का मतलब क्या है यार, दिन में हमें ना पता होना चाहिए ऑब्वियसली हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, ठीक है। ये नहीं कि बस सुबह उठे जो, अ, अक्कड़ बक्कड़ बम्बे बो आ हाथ पड़ गया मैथ पे तो मैथ से हो जा शुरू, ठीक है, वो तो बिल्कुल ही बकवास है जी, ठीक है। आपको पता होना चाहिए आज मैं मैथ पढ़ रहा हूं, फिजिक्स पढ़ रहा हूं, केमिस्ट्री पढ़ रहा हूं, उसमें मैं कितनी देर में अपनी क्लास खत्म करूंगा। क्लास खत्म करने का यही मतलब होना चाहिए, जब क्लास खत्म हो आधा घंटा ज्यादा लगा दो, जब क्लास खत्म हो आधा घंटा ज्यादा लगा दो, ठीक है। तो उतने देर में क्लास खत्म होनी चाहिए। उसके बाद आपको पता होना चाहिए कि रिवीजन में कितना टाइम लगना चाहिए। जैसे मैं आज की क्लास बताऊं, अगर आपने लाइव क्लास ली है तो इस लाइव क्लास के बाद आधे घंटे से ज्यादा नहीं लगना चाहिए नोट्स कंप्लीट करने में। और रिवाइज, रिवाइज करना है पंद्रह मिनट और लगा लो, टोटल फोर्टी फाइव मिनट्स के अंदर नोट्स और रिवीजन कंप्लीट होनी चाहिए, ठीक है। सो यू शुड प्लान, ठीक है। And a very very important, important, this is very important, prioritize ना। मेरा कोई सब्जेक्ट स्ट्रांग है, मान लेता हूं मेरा फिजिक्स स्ट्रांग है, मैं पागलों की तरह फिजिक्स ही पढ़ता जा रहा हूं, सिलेक्शन नहीं होगा, या सिलेक्शन में जो आपका रैंक आना चाहिए वो नहीं होगा, ठीक है। आपको पता होना चाहिए कि मेरा कौन सा सब्जेक्ट वीक है, मेरा कौन सा चैप्टर वीक है, उस पर ज्यादा टाइम लगाइए। ये ह्यूमन टेंडेंसी होती है कि जो चीज हमारी वीक होती है हम उससे दूर भागते जाते हैं, जो हमारी स्ट्रांग होती है वो उसके और पास जाते जाते हैं। इस ह्यूमन टेंडेंसी से दूर भागिए, ठीक है। आप जो है मतलब कि प्रायोरिटाइज जरूर करिए, जो आपका वीक है उस पर टाइम लगाइए ज्यादा। वो जो भी वीक हो सकता है, फिजिक्स हो सकता है, केमिस्ट्री हो सकता है, मैथ हो सकता है, कोई एक पर्टिकुलर चैप्टर हो सकता है, कोई एक पर्टिकुलर टॉपिक हो सकता है। वीडियो आपके पास है, उस टॉपिक को दोबारा जाके देखिए, सिंपल सी बात है। अगर आपको लग रहा है प्रैक्टिस में कमी है तो प्रैक्टिस करो ज्यादा।
Next, wake up earlier, this is actually subjective. ये आ, लिखा तो है यहाँ पे, मैं इसके साथ भी हूं, मैं इसके अगेंस्ट भी हूं। मतलब ये थोड़ा सा मुझे लगता है अगर आप कर सकते हैं तो सुबह जल्दी उठ, अगर आप कर सकते हैं तो सुबह जल्दी उठिए, नहीं कर सकते हैं आप उन जनरेशन, मैं मैं खुद उस जनरेशन में से बिलोंग करता हूं जिसकी रात, जो रात को बहुत अच्छे तरीके से पढ़ाई कर सकता है, बट दुनिया ये मानती है और ये बात सच भी है यार, कुछ बातों में मैं भी तो गलत हो सकता हूं ना। मेरे मैंने पूरी लाइफ जो है वो रात को स्टडी करी है, तो इसका मतलब ये थोड़ा कि मैं हमेशा ही सही होऊंगा, मैं भी तो गलत हो सकता हूं, मैं भी इंसान हूं, ठीक है। तो मेरा मानना है कि अगर आप सुबह जल्दी उठ सकते हैं तो आपका कॉन्सेंट्रेशन लेवल बहुत अच्छा होगा। बट मैं उनमें से हूं जो रात को पढ़ने बैठूं और सुबह छह बजे तक पढ़ सकता हूं आराम से, कोई टेंशन नहीं है, सुबह छह बजे तक, सात बजे तक। बट सुबह छह बजे अगर मुझे बोला जाए कि उठना है और पढ़ना है तो मैं नहीं कर पाऊंगा, एज ए स्टूडेंट मैं बात कर रहा हूं, ठीक है। बट अगर कर सकते हैं तो आप करिए, ये फायदा देगा आपको, ठीक है। नेक्स्ट, ये वही है, प्रायोरिटाइज ही है, है ना, है ना। वो एक बड़ी शानदार बुक है, मैंने पढ़ी है, that is eat that frog. सुबह उठ के क्लासेस खत्म होने के बाद सबसे पहले रिवीजन उसकी करिए जो हार्डेस्ट टास्क है, जो सबसे मुश्किल है, क्योंकि वो खत्म होते ही आपको ऐसे लगने लगेगा अरे यार अब तो मजा ही आ गया यार, ठीक है, अब तो कोई बात ही नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट, 40 मिनट के स्टडी सेशंस होने चाहिए। 40 can be 30, that can be 25, that can be 45, that can be 50, depending upon the task. हर 30-40 मिनट बाद छोटा सा 5 मिनट का ब्रेक लीजिए। उस 5 मिनट के ब्रेक के भी, भी आप अपनी चेयर से उठिए, चेयर से उठिए, ऑब्वियसली थोड़ा वॉक कर लीजिए। 5 मिनट कोई गाना सुनना चाहते हैं ऑडियो फॉर्म में, वीडियो में नहीं, यूट्यूब पे जाएंगे एक से दूसरी वीडियो चलनी शुरू हो जाएगी। ऑडियो फॉर्म में कोई गाना सुनना चाहते हैं, मोटिवेट कर सकता है आपको, वो कर सकते हैं आप, ठीक है। Look after yourself, obviously the health is the top most priority. Dropper के बच्चों में ये टेंडेंसी होती है, क्योंकि घर पे ज्यादातर देर रहते हैं आप लोग, ठीक है, कि अपनी हेल्थ को निग्लेक्ट करते हैं, ठीक है, ये मत करिएगा। लुक आफ्टर योरसेल्फ, ठीक है, खाइए पिए अच्छा, ठीक है, एंड रिवॉर्ड योरसेल्फ, है ना, this is what I love, ठीक है, कि आप यार कुछ भी छोटे से छोटा काम करें, आपको लगता है आपने अचीव किया है, ठीक है, तो आप अपने आप को रिवॉर्ड जरूर दीजिए। वो रिवॉर्ड किसी भी फॉर्म में हो सकता है, वो कोई पेन हो सकता है, कोई चॉकलेट हो सकती है, वो कोई आइसक्रीम हो सकती है, कुछ आप अपने आप के लिए ही कोई सर्टिफिकेट बना सकते हैं, और this and this you have done a very good job, ठीक है, समथिंग लाइक दैट, है ना। बालादित्य पूछ रहे हैं प्रोक्रेस्टिनेशन को कैसे सॉल्व किया जाए, मैंने बताया ना, that is eat that frog. सबसे उठ के सबसे पहले वही काम करना है जो सबसे मुश्किल है, दैट्स इट। हेल्थ खराब है तो उज्जवल जी अपना ख्याल रखिए, ठीक है। उज्जवल जी देखिए मैं कैसे बात कर रहा हूं आपसे, मैं जी लगा रहा हूं, और आपने क्या लिखा था थोड़ी देर पहले, 3 घंटे क्लास ले लो हमें मार दो, ठीक है।
शाबाश शाबाश शाबाश। एक जना और है महारथी, बी एफ थ्री में नाम नहीं लूंगा, मेरे को लग रहा है जानबूझ के लिख रहा है। बी एफ थ्री में बोरन के पास एम्प्टी ऑर्बिटल है ही नहीं, तो बैक बॉन्डिंग कैसे करेगा? सही कह रहा है, सही कह रहा है भाई, तू सही कह रहा है। मुझे लग रहा है तू बस अपना नाम निकलवाना चाहता है मेरे मुंह से इस तरह। जी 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 जी। आप कोई डाउट पूछना चाहते हैं आप पूछ सकते हैं, नहीं तो आप क्लास को ओवर करते हैं। जी सर, मेरा पूरा टाइम जो है वो डीपीपी और रिवीजन में ही चला जाता है for modules for all topics revise करने के लिए, ठीक है। जिस दिन छुट्टी होती है सैटरडे संडे टाइम लगाओ, ठीक है, थोड़ा टाइम भी बढ़ाओ, एफिशिएंसी बढ़ाओ। ये सबके पास चौबीस घंटे हैं यार, ये एक्सक्यूज मत दो मेरा इतना टाइम इसमें निकल जाता है, थोड़ी स्पीड बढ़ाओ ना, ठीक है। प्रैक्टिस के लिए टाइम निकाल, निकालना पड़ेगा यार, सबके सब सारी दुनिया यही कर रही है, ठीक है। अगले साल रोने से अच्छा है आज जो अपनी जिंदगी की बैंड बजा लो। क्लास खत्म हो गई है विकास जी, आप जा सकते हैं, ठीक है। स्लीपिंग आवर कितने होने चाहिए? छह से सात तो होने चाहिए यार। सर एफ और एच की ई एन का फर्क नहीं पड़ेगा बॉन्ड एंगल में, सब डिस्कस कर लिया श्रेय। प्लेन ऑफ पेपर वाला यशवंत दोबारा देखिए, वीडियो आपके पास है, नहीं तो आपने प्लेन पढ़ना भी है दोबारा ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में, आपको पता ही है allenes. A L C L three back bonding क्यों नहीं शो करता बेटा? इसका मतलब आपने बैक बॉन्डिंग वाली क्लास ही नहीं ली। मृदुल जी करना तो पड़ेगा, मैं पढ़ नहीं पा रहा हूं, पढ़ना तुम्हें ही पड़ेगा, तुम्हारे लिए आगे कोई पढ़ेगा नहीं, कोई अमित महाजन तुम्हारे लिए आगे नहीं पढ़ेंगे या अलख पांडे सर नहीं आपके लिए पढ़ेंगे। आईआईटीएन तुझे बनना है तो तुझे ही पढ़ना पड़ेगा, ठीक है, कोई नहीं आगे तो ये सब बकवास है, मेरा मन नहीं कर रहा, आज मूड नहीं है, कहां कहां होता है ये मन, कहां होता है? कि क्या किडनी के पीछे छुपा के रखा है मन अपना, कहां है भाई मन? कोई नहीं, मन उन लोगों का हथियार है जो जिंदगी में नाकामयाब होने के लिए आए हैं, ठीक है। अगर किसी नाकामयाब इंसान के ऊपर जीवनी लिखी जाए तो उसमें एक चैप्टर होगा, सबसे बड़ा चैप्टर होगा, वो ये कि मेरे मन ने मुझे कुछ क्यों नहीं बनने दिया। कुछ नहीं है ऐसा भाई, करना तुझे ही पड़ेगा, ठीक है। डाउट सॉल्विंग का बना रखा है दर्श हम लोगों ने, ठीक है। इनऑर्गेनिक के शॉर्ट नोट्स क्या है यार, जो जो चीज जैसे ना डायरेक्टली प्रोपोर्शनल इनवर्सली प्रोपोर्शनल में लिख लिया करो, आज निमोनिक लिखे वो लिख लो, वहीं से टॉपिक खत्म हो जाता है यार। All charged covalent compounds have coordinate bond, सारे चार्ज्ड कोवलेंट कंपाउंड्स में कोऑर्डिनेट बॉन्ड होगा। मुझे थोड़ा सोचने दीजिए, आई थिंक यस।